जो भी छात्र छात्राएं Bihar board matric compartmental result को लेकर बहुत ही इंतजार कर रहे थे, यहाँ पे रिजल्ट तो जारी हो चुका और यहाँ पे रिजल्ट जैसे चेक करते हैं तो वहाँ पे आता है no data found या डाटा फाउंड या रिजल्ट no data found. इस तरह का यहाँ पे आपको इंटरफेस देखने को मिला। इसका मतलब क्या होता है, क्या हम फेल हो गए या हमारा दूसरा बार रिजल्ट आएगा या हमारा एक भी नंबर नहीं जुड़ा है, इस सारी जानकारी को इस वीडियो में कवर किए हैं। तो यहाँ पे इस तरह का जैसे रिजल्ट चेक करेंगे तो आपको इस तरह का इंटरफेस देखने को Bihar Board मैट्रिक रिजल्ट, जो कि यहाँ पे no data found, result no data found का ऑप्शन देखने को मिलेगा, जो कि आपको इस तरह का देखने को मिलेगा यहाँ पे result no data not found. तो इसका मतलब क्या होता है, इसका मतलब फाइनल ये होता है कि आपका जो है अभी तक जो है रिजल्ट जो अपडेट नहीं किया गया, ठीक है, रिजल्ट अपडेट नहीं किया, ये हो सकता है। और दूसरा ये हो सकता है कि आप लोग सही से वहां पे नहीं लिखे इसलिए आपका रिजल्ट जो है वहां पे अपलोड नहीं किया गया, मतलब आप फेल भी हो सकते हैं, ठीक है। इस तरह का भी यहाँ पे प्रॉब्लम चल रहा है। यहाँ पे बहुत सारे यहाँ पे कमेंट पे कमेंट आ रहे थे, इसका मतलब क्या होता है, तो यहाँ पे हम आपको फाइनली बता दिए कि ये आपका हो सकता है कि रिजल्ट थोड़ा सा लेट से करें, इसलिए आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करके रखें और साथ में बेल आइकन को प्रेस करके रखें, ठीक है, ये हो सकता है, ठीक है। और आपको बता दें कि ये जो होता है ये आपका रिजल्ट जो है कि कंप्यूटर पर अपलोड नहीं किया, किस लिए नहीं किया कि आप लोग फेल हो गए तो आपका रिजल्ट अपलोड करने से क्या फ़ायदा है, तो इस तरह का यहाँ पे प्रॉब्लम भी चल रहा है। तो इसका फाइनल आपको बता दें कि इसका मतलब यही होता है कि आप लोग जो है कि एग्जाम जो पास नहीं कर पाए, ठीक है, अगर थोड़ा सा लेट करके चेक करते जो अगर आ गया ठीक है, लेकिन यहाँ पे जो अभी हम देखें तो वो जो अच्छा लड़का था वो फेल हो चुका है, ठीक है, no data found मतलब आपका रिजल्ट अपलोड नहीं किया गया, इस तरह का देखने को आपको मिल सकता है, ठीक है। तो टेंशन नहीं लेना, अगर अपलोड नहीं किया थोड़ा सा लेट से अपलोड करता तो चेक करते रहना। तो चेक कैसे करना है, आपको वीडियो को डिस्क्रिप्शन में डायरेक्ट डायरेक्ट लिंक मिलेगा, तो आप लोग वहां से जाकर चेक कर सकते हैं, ठीक है। तो टेंशन नहीं लेना है, आप लोग हम लाइव आकर के आप सभी का रिजल्ट को चेक करेंगे, थोड़ा सा टाइम है, इसके बाद जो आने वाला वीडियो वो लाइव आएंगे और आप सभी का रिजल्ट को हम चेक करेंगे। तो चलिए फटाफट से आप लोग जो चेक नहीं किया जल्दी जल्दी चेक कर लीजिए और वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करके रखिएगा। अभी लाइव आएंगे और आप सभी का रिजल्ट हम चेक करके जरूर देंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक जय हिंद और वंदे मातरम।